हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं पवन और आप देख रहे हैं pawan info tech channel.
दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे पावर पॉइंट के अंतर्गत होम टैब के एडिटिंग ग्रुप का उपयोग करना, जिसमें हम सीखेंगे फाइंड कमांड का उपयोग करना, रिप्लेस कमांड का उपयोग करना और सेलेक्ट कमांड के अंतर्गत आने वाले सभी कमांड का उपयोग करना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पावर पॉइंट को स्टार्ट करने के लिए स्टार्ट बटन को क्लिक करें और सर्च बॉक्स में टाइप करें पावर पॉइंट। सबसे ऊपर पावर पॉइंट प्रोग्राम सर्च होकर आ जाएगा, तो यहाँ पर आपको पावर पॉइंट प्रोग्राम को क्लिक करना है। जैसे आप इसे क्लिक करेंगे तो पावर पॉइंट का स्टार्टअप विंडो आपके डेस्कटॉप स्क्रीन पर ओपन होकर आ जाएगा। जैसा कि अभी आप हमारे डेस्कटॉप स्क्रीन पर देख रहे हैं ओपन हुआ है। यहाँ पर आपको ब्लैंक प्रेजेंटेशन को क्लिक करना है और अगर पुराने किसी भी प्रेजेंटेशन को ओपन करना हो तो इसी के लेफ्ट हैंड साइड में देखेंगे तो रिसेंट प्रोग्राम यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है कि लास्ट वीक में या लास्ट डे में या उससे पहले आपने कोई भी इसके अंतर्गत प्रेजेंटेशन बनाया था तो इसे आप यहाँ से ओपन कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पे ब्लैंक प्रेजेंटेशन को क्लिक करना है, तो चलिए हम इसे क्लिक कर देते हैं। जैसे ब्लैंक प्रेजेंटेशन को क्लिक करेंगे तो पावर पॉइंट का मेन विंडो ओपन होकर आ जाएगा, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं। अब आज के इस वीडियो में हम एडिटिंग ग्रुप को समझने वाले हैं और इसके पहले दोस्तों एक बार हम समझ लें कि क्लिपबोर्ड, स्लाइड्स, फॉन्ट, पैराग्राफ और ड्राइंग ग्रुप को हमने स्पेशली अलग अलग वीडियो बनाकर समझाया है। अगर जो वो वीडियो आपने नहीं देखा है या इसमें से कोई भी कमांड आपको समझ में न आता हो तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, हमने सबका लिंक रखा हुआ है, उसे देखकर आप आसानी से सब कुछ सीख सकते हैं स्टेप बाय स्टेप, एक एक विकल्प। चलिए अब देखते हैं एडिटिंग ग्रुप को। तो एडिटिंग ग्रुप के अंतर्गत सबसे पहला हमारा कमांड है फाइंड। फाइंड का मतलब है ढूंढना। अगर जो आपके प्रेजेंटेशन या स्लाइड के अंतर्गत कोई भी ऐसा कंटेंट हो जो कई जगह आपने टाइप कर दिया हो और आपको पता नहीं हो और ढूंढना चाहते हो या स्पेलिंग मिस्टेक हो गई हो और उसे ढूंढकर आप सही करना चाहते हैं तो फाइंड कमांड का उपयोग करेंगे। इसका उपयोग करने के लिए सबसे पहले दोस्तों इस स्लाइड का लेआउट मैं चेंज कर दे रहा हूँ। लेआउट चेंज करने के लिए स्लाइड्स के अंतर्गत लेआउट को क्लिक करेंगे और यहाँ पे ब्लैंक को क्लिक कर देंगे, क्योंकि हमें कोई भी यहाँ पे प्लेस होल्डर नहीं चाहिए। अब ड्राइंग के अंतर्गत सबसे पहले टेक्स्ट बॉक्स को क्लिक कर लेंगे और इस स्लाइड के अंतर्गत टेक्स्ट बॉक्स को ड्रॉ कर लेंगे। इसके अंदर आपको एक फार्मूला टाइप करना है, equal rand open close parenthesis और एंटर की प्रेस करना है। जैसे एंटर की प्रेस करेंगे तो पावर पॉइंट या माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से हमको यहाँ पे कुछ वर्ड पैराग्राफ मिल जाते हैं, जिसकी मदद से आसानी से हम पावर पॉइंट के किसी भी कमांड को समझ सकते हैं। या यूं कहें तो एग्जाम्पल के तौर पे माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट की तरफ से यहाँ पे तीन पैराग्राफ मिल जाते हैं। चलिए थोड़ा सा इसे हम बड़ा कर देते हैं दोस्तों और इसे एक बार कॉपी करके पुनः यहीं पर पेस्ट कर देते हैं। कॉपी पेस्ट करना हमने आपको बताया था दोस्तों, आपने पिछले अध्याय में पढ़ा था क्लिपबोर्ड के अंतर्गत। अब देखें तो यहाँ पर सबसे पहले तो ये बने बनाए हमारे पहले से वर्ड या कैरेक्टर थे जो कि हमने ऑटोमेटिकली इंसर्ट कराया था। चलिए यहाँ पे कुछ और हम एक्स्ट्रा टाइप कर लेते हैं, जैसे क्यू स्पेस कंप्यूट।
यहाँ पे क्यू यू आई कंप्यूटर, यहाँ पे Q U I space Q U I space computers, और यहाँ पर भी हम टाइप कर देते हैं Q U I Q U I computers, और यहाँ पर डबल एस हम लगा देंगे। दोस्तों ये गलत है, हमें पता है, लेकिन फिर भी इस एग्जाम फिर भी फाइंड कमांड को समझने के लिए ये यहाँ पर टाइप करना कंपलसरी है। अब दोस्तों यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि कर्सर आपका कहाँ पर ब्लिंक कर रहा है। अभी देखें यहाँ पे कंप्यूटर्स जहाँ पे डबल एस डिस्प्ले हो रहा है, यहाँ पर कर्सर को आपको शुरू में रखना है तो पहला वाला कैरेक्टर के सामने आकर आपको क्लिक कर देना है। अब देखेंगे कर्सर हमारा पूरे पैराग्राफ के बिल्कुल शुरू में है। अब दोस्तों फाइंड कमांड को क्लिक करना है। जैसे आप फाइंड कमांड को क्लिक करेंगे तो फाइंड का एक विंडो यहाँ पर आ जाएगा। इसके अंतर्गत देखें सबसे पहला वाला यह बॉक्स नजर आ रहा है फाइंड what, आप क्या ढूंढना चाहते हैं, तो हम ढूंढना चाहते हैं इसमें the, T H E the, और हमारा कर्सर यहाँ पर है। अब यहाँ पर आपको फाइंड नेक्स्ट को क्लिक करना है। जैसे आप फाइंड नेक्स्ट करेंगे तो जैसे ही पहला वाला द मिलेगा ये ऑटोमेटिक फाइंड करके दे देगा। लेकिन एक बात और आपको ध्यान रखनी है कि देखिए यहाँ पर हमने टाइप करा है द स्मॉल लेटर में और यहाँ पर आपको दिख रहा है सेंटेंस केस में। सेंटेंस केस का मतलब पहला देखें इसका कैरेक्टर बड़ा है और बाकी छोटे हैं, लेकिन यहाँ पे सभी छोटे हैं, फिर भी यह इसे फाइंड कर ले रहा है। पुनः फाइंड नेक्स्ट करेंगे, देखिए यहाँ पर द बिल्कुल ऐसे ही मिल रहा है। पुनः फाइंड नेक्स्ट करते हैं, देखिए यहाँ पर भी द है सेंटेंस केस में। ऐसे ही फाइंड नेक्स्ट करते जाएंगे, जहां जहां पर द मिलेगा यह ऑटोमेटिक फाइंड आउट करता जाएगा। देखिए फाइंड कर रहा है और पीछे यहाँ पे ग्रे कलर में सिलेक्शन के जैसे भी दिख रहा है कि हम यहाँ पर मौजूद हैं। पुनः फाइंड नेक्स्ट करते हैं, ऐसे ही फाइंड नेक्स्ट करते जाएंगे अंत तक, जब तक यह मिलता जाएगा ऑटोमेटिक फाइंड आउट करता जाएगा। और जैसे ही लास्ट में जाएंगे तो मैसेज डिस्प्ले होगा that was the last match we found. ये वाला जो है ये लास्ट वाला मैच हुआ है, अब इससे आगे नहीं है। तो चलिए यहाँ पर हम ओके को क्लिक कर देते हैं। अब हमारा कर्सर पुनः शुरू में होना चाहिए, अगर जो अंत में है तो क्लिक करके शुरू में कर लें। अगर जो आप इसी के अंतर्गत मैच केस का उपयोग करते हैं, मींस फाइंड का अगला कमांड है मैच केस। केस का क्या मतलब है कि जैसा आपने यहाँ पर टाइप करा है इसी से मिलता जुलता अगर जो यहाँ पे वर्ड या कैरेक्टर मिलता है तो फाइंड करे, वरना उसे छोड़ दे। तो देखें यहाँ पे द है, क्या इसे मैच कर रहा है? नहीं मैच कर रहा है। फाइंड नेक्स्ट करेंगे, इसे नहीं फाइंड करेगा, जो इस द से मिलता जुलता रहेगा वही फाइंड आउट यहाँ पर होगा। चलिए देखिए यहाँ द है, यहाँ नहीं रहेगा, ये दूसरे वाले द पे चला जाएगा। देखना बिल्कुल ही केस में यह फाइंड कर रहा है। चलिए एक बार पुनः यहाँ क्लिक करके यहाँ पर हम आपको सेंटेंस केस करके दिखाते हैं। हमने टाइप करा सेंटेंस केस में द, फाइंड करा, देखिए मिल गया। अब आगे बढ़ेंगे तो ये इस द को नहीं पहचानेगा। फाइंड नेक्स्ट करते हैं, देखिए तो मैच केस का मतलब आपको समझ में आ गया। चलिए अगला है हमारा फाइंड होल वर्ड ओनली, इसे हटा देते हैं और इसका उपयोग करके देखते हैं। लेकिन उससे पहले मान लेते हैं कि हमें कंप्यूटर को ढूंढना है या कंप्यूट को ढूंढना है, तो हमने यहाँ पे टाइप करा कंप्यूट।
और यहाँ पे फाइंड नेक्स्ट करते हैं। जैसे हमने फाइंड नेक्स्ट करा, देखिए यहाँ पर टाइप हुआ है कंप्यूट, बिल्कुल वही वाला कैरेक्टर है जो यहाँ पर हमने टाइप करा है। पुनः फाइंड नेक्स्ट करते हैं तो देखिए ये यहाँ पर भी फाइंड कर रहा है कंप्यूट, लेकिन ध्यान रहे यहाँ पर पूरा का पूरा कंप्यूटर टाइप है, इसमें आर भी है। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ वह कैरेक्टर ढूंढ रहा है जो हमने यहाँ पे टाइप करा है और बाकी को छोड़ दे रहा है। पुनः फाइंड नेक्स्ट करते हैं, देखिए यहाँ भी कंप्यूटर्स में ढूंढ ले रहा है। पुनः हम यहाँ पे फाइंड नेक्स्ट करते हैं तो देखिए यहाँ पर भी कंप्यूटर जहाँ डबल एस है यहाँ भी ढूंढ ले रहा है। लेकिन हम अगर जो इसे बोल दें जितना हमने टाइप करा है उतना ही वर्ड मिले तो ही फाइंड करो, अगर जो उसमें एक एक्स्ट्रा कैरेक्टर जुड़ गया है या कम है उसे फाइंड न करो तो ये वैसे फाइंड नहीं करेगा। तो हम यहाँ पे चेक मार्क लगा देते हैं फाइंड होल वर्ड ओनली, सिर्फ और सिर्फ उसी को फाइंड करो जिसमें कि कंप्यूट हो। तो हमने करा फाइंड नेक्स्ट, देखिए ढूंढ लिया कंप्यूट। पुनः फाइंड नेक्स्ट करते हैं, देखिए कह रहा है that was the last match we found. अब यहाँ पर कंप्यूट नाम का कोई भी वर्ड या कैरेक्टर मौजूद नहीं है, क्योंकि मौजूद तो है लेकिन हमने बताया एक्चुअल में कहें तो एग्जैक्ट वही मौजूद नहीं है, मीन्स कि कंप्यूट कंप्यूट के जैसा एक ही है, अदर जगह पर नहीं है। यहाँ पर देखेंगे तो आर जुड़ा है, यहाँ पर देखेंगे तो आर एस जुड़ा है, यहाँ पे आर डबल एस जुड़ा है, इसलिए वो उसे फाइंड आउट नहीं कर पा रहा है। तो इसका मतलब आप यहाँ पे समझ गए, फाइंड होल वर्ड ओनली, सिर्फ उसी हुई वर्ड को वो फाइंड करेगा जो वर्ड यहाँ पे टाइप किए गए होंगे और आपके कंटेंट में वो वर्ड होंगे, उसमें कोई एक्स्ट्रा कैरेक्टर नहीं होगा। अगला है फाइंड नेक्स्ट। फाइंड नेक्स्ट अभी आप समझ गए थे, एक बार ढूंढने के बाद दूसरे स्थान पर ढूंढने के लिए। अगला है क्लोज। क्लोज इस विंडो को बंद करने के लिए। और अगला है रिप्लेस। अगर जो इसकी जगह पे आप कुछ और टाइप करना चाहते हैं तो यहीं से रिप्लेस को क्लिक करके इसके स्थान पर आप जो चाहें वो टाइप कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे वन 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 टाइप करना चाहते हैं तो हमने यहाँ पे कर दिया रिप्लेस ऑल। आप देखेंगे कि यहाँ पर रिप्लेस हो चुका है। लेकिन दोस्तों ऑलरेडी रिप्लेस कमांड हमारे एडिटिंग ग्रुप के अंतर्गत मौजूद है दूसरे नंबर पर, तो हम वहां से इसे सीखेंगे, यहाँ से हम इसके बारे में नहीं जानेंगे। चलिए अब इसे कर देते हैं कंट्रोल जेड। कंट्रोल जेड करेंगे तो जो भी हमने परिवर्तन किया था या जो भी एक्शन हमने करा था वो एक्शन रद्द हो जाएगा। अगला हमारा कमांड है रिप्लेस। अगर जो रिप्लेस के ऊपर क्लिक करते हैं तो ऑटोमेटिक ही रिप्लेस का विंडो यहाँ पर आ जाएगा। और यदि ऐसा नहीं करते हैं, इसके ड्रॉप डाउन बटन को क्लिक करते हैं तो इसके अंदर दो ऑप्शन मिलते हैं। पहला ऑप्शन है रिप्लेस। जैसे ही रिप्लेस को क्लिक करेंगे एकदम वही विंडो आएगा जो अभी हमने क्लिक करके आपको दिखाया था रिप्लेस। सबसे पहले आप यहाँ पे क्या फाइंड करना चाहते हैं, मतलब वह वर्ड या कैरेक्टर टाइप कीजिए जिसे आप ढूंढ रहे हैं। तो हम ढूंढ रहे हैं द को, और द की जगह पे सपोज करते हैं कि हमें डैट लगाना है, तो रिप्लेस विथ यहाँ पर वह वर्ड या कैरेक्टर टाइप करें जो द के स्थान पर आप बदलना चाहते हैं। तो हमने टाइप करा डैट और यहाँ पे कर देंगे फाइंड नेक्स्ट। देखें यहाँ पे मिल रहा है, चूंकि कर्सर हमारा यहाँ पर था तो कर्सर को अपने शुरू में रखेंगे।
फाइंड नेक्स्ट देखिए मिला। अब इस द के स्थान पर आप चेंज करना चाहते हैं डैट, तो यहाँ पे कर देंगे रिप्लेस। देखिए चेंज हो चुका, डैट हो गया और जस्ट अगले स्थान पर फाइंड भी कर लिया है कि यहाँ पर आपको द मिल रहा है, यहाँ भी चेंज करना है तो रिप्लेस यहाँ भी चेंज हो जाएगा। रिप्लेस देखें यहाँ भी चेंज हो गया, रिप्लेस यहाँ भी चेंज हो गया, रिप्लेस सब जगह। अगर जो एक ही बार पूरे के पूरे कंटेंट में आप चेंजिंग करना चाहते हैं तो रिप्लेस ऑल को क्लिक कर दें। एक ही बार सब जगह आप देखेंगे तो जहां जहां द था वहां वहां डैट हो चुका है। चलिए मैं दोबारा इसे वापस कर देता हूं। तो सबसे पहले ऊपर टाइप कर लेंगे दैट और नीचे टाइप कर लेंगे द, क्योंकि उसकी जगह पे हमें द चाहिए, और रिप्लेस ऑल। देखिए यहाँ पे that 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 replace all करते हैं। अब देखिए सब जगह द में वो परिवर्तित हो गया है और यहाँ पर क्लोज कर देंगे। अब इसके अंतर्गत दोस्तों अगला हमारा कमांड है रिप्लेस फॉन्ट। इसे क्लिक करके आप अपने कंटेंट के अंतर्गत जिस भी फॉन्ट का उपयोग करे होंगे आप उसे बदल सकते हैं। जैसे सबसे पहले कैलिबरी हमारा ये फॉन्ट है, अब इसकी जगह पे हम दूसरा फॉन्ट लगाना चाहते हैं, जैसे आर्को, आर्को को हमने सेलेक्ट करा, रिप्लेस। आप देखेंगे कि यह रिप्लेस हो चुका है। जस्ट दोस्तों इसका उपयोग अच्छे से समझना है तो सबसे पहले एक पैराग्राफ को हमने सेलेक्ट करा और यहाँ पर सबसे पहले हम इसको कर देते हैं टाइम न्यू रोमन, चेंज कर दिया। फिर हम दूसरे पैराग्राफ को सेलेक्ट करते हैं और इसे हम बदल देते हैं कैलिबरी में, कैलिबरी लाइट। फिर से दूसरा वाला पैराग्राफ हम सेलेक्ट करते हैं और इसका स्टाइल हम दूसरे में कर देते हैं। अब देखेंगे तो अलग अलग पैराग्राफ के लिए अलग अलग फॉन्ट का स्टाइल यहाँ पे रखा गया है। अब यहाँ पर आपको रिप्लेस के ड्रॉप डाउन बटन को क्लिक करना है और रिप्लेस फॉन्ट्स को क्लिक करना है। अब कौन सा वाला आप फॉन्ट चेंज करना चाहते हैं, तो सबसे पहले टाइम न्यू रोमन को मैं चेंज करना चाहता हूँ। देखेंगे सबसे पहला वाला था टाइम न्यू रोमन, इसकी जगह पे आप क्या चाहते हैं, तो चलिए इसमें देख लेते हैं हम कोई दूसरा वाला। जैसे मान लीजिए हिंदी में चाहते हैं, सपोज हिंदी में चेंज होगा तो आपको जल्दी समझ में आएगा कि कौन सा चेंज हुआ है। तो हम इसे क्लिक करें और रिप्लेस। आप देखेंगे तो सिर्फ व सिर्फ पहला वाला Time New Roman font style में था और सिर्फ इसी की जगह पर हिंदी हुआ है। जस्ट अब यह रिप्लेस हो चुका है कृतिदेव 110 में, जस्ट उसके जगह पे विथ। अब अगर जो फिर बदलना चाहते हैं तो इसके ड्रॉप डाउन बटन को क्लिक करें और जिस भी स्टाइल में आपको चाहिए आप उसे क्लिक करें, रिप्लेस को क्लिक करें, वह इस स्टाइल में चेंज हो जाएगा। चलिए दोबारा हम दूसरे स्टाइल में चेंज करके दिखाते हैं और ये रिप्लेस। तो इस प्रकार दोस्तों आप आसानी से एक ही स्लाइड के अंतर्गत ज्यादातर पे यूज किए गए फॉन्ट स्टाइल को चेंज कर सकते हैं। तो रिप्लेस के अंतर्गत मात्र दो ही कमांड मिलते हैं, रिप्लेस और रिप्लेस फॉन्ट, दोनों हमने क्लियर कर लिया। अगला हमारा कमांड है सेलेक्ट। जब इसके ड्रॉप डाउन बटन को क्लिक करते हैं तो इसके अंतर्गत तीन कमांड मिलते हैं। सबसे पहला सेलेक्ट ऑल, दूसरा सेलेक्ट ऑब्जेक्ट और तीसरा सिलेक्शन पेन। तो सबसे पहले दोस्तों इन तीनों को समझने के लिए यहाँ पर कुछ हम शेप और ऑब्जेक्ट भी डिजाइन कर ले रहे हैं। तो हमने यहाँ पर एक शेप डिजाइन करा, चलिए एक और शेप डिजाइन कर लेते हैं और यहाँ स्टार ले लेते हैं और इंसर्ट के अंतर्गत पिक्चर को क्लिक करके हम एक पिक्चर भी इंसर्ट कर ले रहे हैं। तो हमने इसे सेलेक्ट करा और इसे कर दिया छोटा।
अब यदि दोस्तों सभी के सभी कंटेंट को एक साथ आपको सेलेक्ट करने हैं तो आपको होम टैब के अंतर्गत सेलेक्ट के ड्रॉप डाउन बटन को क्लिक करना है और सेलेक्ट ऑल। जैसे आप इसे क्लिक करेंगे तो देखिए हमारा ऑब्जेक्ट और कंटेंट भी सेलेक्ट हो गया। अब जैसे डिलीट करेंगे सब एक साथ डिलीट हो जाएँगे। वापस लाने के लिए अंडो या कंट्रोल जेड की करेंगे। लेकिन दोस्तों एक और बात यहाँ ध्यान रखने वाली है, हमारा जो ये पैराग्राफ है या कंटेंट है ये बिल्कुल पीछे है और ये हमारा जो आप ऑब्जेक्ट देख रहे हैं, शेप देख रहे हैं, ये बिल्कुल ऊपर है। किसी को भी हम क्लिक कर रहे हैं ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जा रहा है। लेकिन इसका उपयोग जो खासकर है सेलेक्ट का, ये उस समय किया जाता है जब हम अपने पैराग्राफ को ऊपर रखे हों और अपने ऑब्जेक्ट को पीछे रखे हुए हों। तो सबसे पहले हम अपने इस कंटेंट को ऊपर ला देते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पर अरेंज को क्लिक करना है और ब्रिंग टू फ्रंट को क्लिक कर देना है। अब देखेंगे तो ये जो हमारा पैराग्राफ है या फिर टेक्स्ट बॉक्स है ये ऊपर है और इसके पीछे हमारा ऑब्जेक्ट चला गया। अब देखिए हम क्लिक कर रहे हैं जैसे इस पिक्चर के ऊपर, तो यह पिक्चर नहीं सेलेक्ट हो रहा है, देख रहे हैं, देखिए ध्यान से, यह पिक्चर सेलेक्ट नहीं हो रहा है। अब हमें सबको एक साथ सेलेक्ट करना है तो सेलेक्ट के ड्रॉप डाउन बटन को क्लिक करके सेलेक्ट ऑल को क्लिक कर देंगे, ये सभी के सभी सेलेक्ट हो जाएँगे और डिलीट की प्रेस करेंगे, डिलीट हो जाएगा। लेकिन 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 यहाँ पर हमें अगला वाला कमांड जो कर रहा है सेलेक्ट ऑब्जेक्ट, सिर्फ व सिर्फ हमें ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है, तो उस अवस्था में हम क्या करेंगे, तो उसके लिए दोस्तों ध्यान रहे ये ऑटोमेटिक सिलेक्शन में रहता है। आपको कहीं पर भी खाली जगह पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद से आपको काल्पनिक सिलेक्शन बॉक्स बनाना है, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं। जैसे ऐसा बॉक्स बनाएँगे और इसे छोड़ेंगे, ऑटोमेटिक सिर्फ और सिर्फ वो ऑब्जेक्ट ही सिलेक्ट होंगे जो कि कंटेंट के बैकग्राउंड में। अभी देखेंगे तो ये वाला सिलेक्शन में नहीं आया है कि सभी कंटेंट के ऊपर से हमारे सिलेक्शन जाने चाहिए। देखिए अब सेलेक्ट होगा, देखें चारों सेलेक्ट हो गया। अब हम डिलीट करते हैं तो देखें हमारा सिर्फ और सिर्फ ऑब्जेक्ट डिलीट हुआ है, न कि कंटेंट। वापस कंट्रोल जेड करके पीछे आ जाते हैं। सेलेक्ट के अंतर्गत सबसे पहले हमने सीखा सेलेक्ट ऑल, सभी को सेलेक्ट करने के लिए, और ऑब्जेक्ट के अंतर्गत हमने सीखा सिर्फ और सिर्फ ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना। खास करके ऑब्जेक्ट का उपयोग उस वक्त किया जाता है जबकि टेक्स्ट के बैकग्राउंड में हमने कोई भी पिक्चर इंसर्ट कर दिया हो या शेप डिजाइन कर दिया हो या ट्रांसपेरेंट रूम में बैकग्राउंड में कुछ सेट करा हो। और इसे सेलेक्ट करने के लिए ध्यान रहे कि जब आप सिलेक्शन बना रहे हो काल्पनिक सिलेक्शन, तो ध्यान रहे कि यह सिलेक्शन के अंदर आना चाहिए, मीन्स शेप या ऑब्जेक्ट जो है सिलेक्शन के अंदर। अगर जो थोड़ा सा भी वह बाहर जाएगा तो वह सिलेक्शन में नहीं आएगा। जैसे अभी देखें स्टार को हमने आधे सिलेक्शन में लिया और छोड़ दिया, देखिए सिलेक्शन में नहीं आया। अब पुनः वापस हम सिलेक्शन में इसे लेते हैं और ये सिलेक्शन में आ जाएगा। तो इस प्रकार सिर्फ और सिर्फ आप ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट कर सकते हैं और टेक्स्ट को सिलेक्ट करना होगा, जस्ट उसमें आपको क्लिक कर देना है, ऑटोमेटिक ही आप उस कंटेंट में या फिर टेक्स्ट मोड में आ जाएँगे। अगला है सिलेक्शन पेन। तो सिलेक्शन पेन को हमने पिछले अध्याय में पढ़ा भी दिया था, फिर भी चलिए सिलेक्शन पेन को क्लिक करते हैं। जैसे आप इसे क्लिक करेंगे तो राइट हैंड साइड में सिलेक्शन नाम का एक पेन ओपन होकर आ जाएगा, जहां पर करंट स्लाइड पे मौजूद सभी के सभी कंटेंट डिस्प्ले होते हैं। इन्हें इच्छा अनुसार आप कस्टमाइज कर सकते हैं, लेवल बढ़ा सकते हैं, उसे हाइड कर सकते हैं, उसे शो कर सकते हैं या उसका नामकरण भी कर सकते हैं। जैसे देखिए इसका नाम है टेक्स्ट बॉक्स थ्री। हम चाहते हैं कि टेक्स्ट बॉक्स वन इसे रखें तो इसे डबल क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर डबल क्लिक करेंगे यह एडिट मोड में आ जाएगा। अब यहाँ पर इसका नाम रख देते हैं पवन कंप्यूटर वन, एंटर करेंगे। अब देखिए यहाँ पे पिक्चर, शेप सब कुछ आ रहा है। तो सबसे पहले हमने शेप ड्रॉ करा था ये रेक्टेंगल, तो इसका नाम देखिए आ रहा है रेक्टेंगल फोर। हमने इसे डबल क्लिक करा और इसका नाम दे दिया शेप वन। दूसरे नंबर पर हमने एरो वाला करा था राइट एरो फाइव, तो इसे डबल क्लिक करेंगे, इसका नाम दे देंगे शेप टू, फाइव स्टार है तो इसे सेलेक्ट करके डबल क्लिक करेंगे और इसका नाम दे देंगे शेप थ्री, एंटर। पिक्चर है तो इसे भी चलिए फिलहाल हम शेप ही नाम दे देते हैं, शेप फोर। अब इस प्रकार आसानी से हम अपने सभी के सभी ऑब्जेक्ट को व्यवस्थित कर सकते हैं। अब व्यवस्थित करने के लिए दोस्तों ध्यान दें, सबसे ऊपर टेक्स्ट बॉक्स या कंटेंट है, इसे हम सबसे पीछे से भेजना चाहते हैं। तो अभी आपने अरेंज के अंतर्गत सीखा था कि ब्रिंग टू फ्रंट, और ये ड्राइंग ग्रुप के अंतर्गत अरेंज को हमने बहुत अच्छे से समझाया था। फिर भी अगर जो आप यहाँ से कुछ नहीं करना चाहते तो आप इसे क्लिक करें, होल्ड करके रखें और जिसके ऊपर चाहते हैं या फ्रंट पर चाहते हैं इसे लाकर छोड़ दें। अब देखिए यह सबसे नीचे चला गया। ऐसे ही ये चार नंबर का शेप है, इसे नीचे करना चाहते हैं तो नीचे कर सकते हैं। देखिए किसी को भी अप डाउन नीचे आप कर सकते हैं। अगर जो ऐसे नहीं करना चाहते हैं तो इसे क्लिक कीजिए, सेलेक्ट रखिए और यहाँ से लेवल इसका बढ़ा लीजिए, घटा लीजिए। अगर जो किसी भी ऑब्जेक्ट या शेप के कारण आपको टाइपिंग करने में या स्लाइड बनाने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप इसे थोड़ी देर के लिए हाइड भी कर सकते हैं। हाइड करने के लिए यहाँ पर देखें आई शेप यहाँ डिस्प्ले हो रहा है, इसे क्लिक करेंगे, देखिए हाइड हो गया, पुनः क्लिक। तो स्लाइड के ऊपर जितने भी कंटेंट है सबको आप हाइड कर सकते हैं और पुनः इसे ही क्लिक करके आप इसे शो भी कर सकते हैं, या जो चाहिए उसे ही रख सकते हैं और जो नहीं चाहिए उसे हाइड कर सकते हैं, या एक ही बार शो ऑल को क्लिक करके सबको दिखा सकते हैं और हाइड ऑल को क्लिक करके सबको एक साथ छुपा सकते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने सीखा एम एस पावर पॉइंट के होम टैब के अंतर्गत एडिटिंग ब्लॉक का उपयोग करना, जिसमें कि फाइंड, रिप्लेस, सेलेक्ट का उपयोग करना। आशा करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और आपको सब्सक्राइब कर भी लेना चाहिए क्योंकि ऐसे ही रोज हम टिप्स एंड ट्रिक की वीडियो इस चैनल पर अपलोड करते रहते हैं, वो भी डीप नॉलेज के साथ, जिससे कि आप वो वीडियो आसानी से देख सकें। मिलते हैं दोस्तों आपको न्यू वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।